दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल में या फिर किसी भी अकाउंट में आप strong password कैसे save कर सकते हैं और वो password कौन सा होगा जिसको आपके कोई भी hacker hack ना कर पाया या फिर easily कोई भी guess ना कर पाया तो आप प्लीस इस वीडियो में बने रहे हैं, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बना सकते हैं, आप अपने अकाउंट के लिए strong password पहले हैं, वेल्कम दोस्तों मैं हूँ अशिश, आप देख रहे हैं, टेक्नो पार्ट चाला तो बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि passwords क्या होता है, तो मैंने आपको बता दू, कोई भी security लगाने के लिए हम अपने phone में, किसी भी device में password लगाते हैं, आपने देखा होगा normal user क्या होते हैं, वो क्या करते हैं, कि वो सिर्फ normal password लगा देते हैं, या फिर अपना mobile number डाल दी है, या फिर 36% लोग ऐसे हैं, जो किसी का भी password guess कर सकते हैं, क्योंकि वो नॉर्मली ज़्यादा दा लोग यह password डालते हैं, वन्टू, टू, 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 गर्फरेंड ने, पापा ने, ममी ने, पापक mobile number, अपने email ID बगार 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 बगार, लेकिन मैं आपको बताता कि अब कैसे आप अपने account के लिए strong password बना सकते हैं, सबसे पहले आप ध्यान रखें, जो भी आप password बनाने जा रहा हैं, तो वो कम से कम 8 से 10 character के वीच में होना चाहिए, फिर वो 8 अक्षरों का होना चाहिए, 8 से कम होगा तो वो weak हो जाएगा, और easily उसे कोई भी access कर लेगा, या फिर hack परने में आसानी होगी, तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि 8 अक्षरों से जादा का है, या फिर उससे बरावर कैसे password चुना जाता है, तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है, for example, मेरा नाम आशीश है, या फिर अपन ले ले लेते, for example, सुमित नाम का कोई ब अगर अगर, ऐसे नहीं डालना है आपको, आपको डालना है dollar, dollar भी ऐस की तरह दिखता है, dollar sumit सुमित, और फिर at लगा दीजिए आप, at 1234-0768, ऐसा डाल दीजिए, जिससे क्या होगा, कि access, अगर कोई hacker होगा, वो पीछे से चेक करेगा, सुमित को मैच नहीं करेगा, और S लगा कि कोई चेक करेगा, तो वो तो वो उसकी जगह बना है dollar, तो इससे आप hacker को बीट कर सकते हैं, और कह सकते हैं, अपने account के लिए strong password बना सकते हैं, या फिर आपको, for example, मेरा नाम है आशीश, तो ऐसे भी लग सकते हैं, capital A, capital S, और बकाय स of small A, S, H, I, S, H, at 789, और फिर उसके बाद लिखना है, 01234, और फिर लाश्ट में add लगा दीजिए, इससे यह होगा कि आपके special character भी आ जाएंगे, आपकी small characters भी आ जाएंगे, capital भी आ जाएंगे, numbers भी आ जाएंगे, तो ये एक बहुत ही strong password होगा, और आप किसी भी website के लिए, even अपने, किसी भी account के लिए इससे use कर सकते हैं, और इससे कोई भी break नहीं कर सकता है, एक नए तरीका को मैं आपको बता दू, pattern, यह फिर कह सकते है password, आप देखें आपका नाम, for example, मेरा नाम आशिश है, तो starting के तीन A-S-H, आगे रखिए, वो small में रखिए, और last में आप रखिए, A-S-H, आई-S-H, मे इससे भी आपका कोई भी password भीट नहीं कर पाएगा, तो ऐसे आपने देखा हुआ का कईफ सारे लोग ऐसे यह normal password डाल देते हैं, और easily उनका है कोई जाता है, फिर कह सकते हैं, कोई भी पता कर लेता है, तो आप मुझे बताना का अच्छा कैसे लगी आपको यह वीडियो, आ कर देना, अपने सभी दोस्तों साथ सेर कर देना है, ऐसी टेक्नलोजी से रिलेटेड इंफोर्मेटव वीडियो देखना चाहते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी कि मैं स्टेल परोजाना है, टेक्से रिलेटेड इंफोर्मेटव वीडियो लाता रहता हूँ, थैंक्य तो मच पर वाचिंग दिस वीडियो एंड कल मिलते हैं